दोस्तों, सीबीएसई की एक बड़ी खबर आई है जिसमें आपके एग्ज़ाम जो हैं वो आपके फरवरी मार्च में ही होंगे और साथ ही साथ आपके स्कूल्स जो हैं प्रैक्टिकल्स के लिए खोले जा सकते हैं और अब की बार आपके जो एडमिट कार्ड होंगे वो होंगे डिजिटल। तो पूरा न्यूज़ समझने के लिए दो मिनट का टाइम दीजिए, आपको मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले सीबीएसई दसवीं बारहवीं की परीक्षा 2021 से जुड़ी सभी अटकलों पर विराम लगा गया है। <clears throat> यह स्पष्ट हो चुका है कि अब परीक्षाएँ फरवरी मार्च के महीने में ही आयोजित करवाई जाएंगी। साथ ही बोर्ड ने यह भी साफ कर दिया है कि परीक्षाएं ऑनलाइन माध्यम में ना करवाकर लिखित तौर पर ही आयोजित की जाएंगी, यानी कि ऑनलाइन वाला सिस्टम अभी जो आने वाला था वो ख़त्म हो गया है। पूरी न्यूज़ समझ लीजिए इस वीडियो में, आपको सब कुछ मिलेगा, सारी खबर एक साथ मिल जाएगी तो आपको आसानी होगी अपनी एग्ज़ाम की तैयारी करने में। तो सीबीएसई बोर्ड परीक्षा 2021 को लेकर अट-, बढ़ती अटकलों के बीच एक शीर्ष बोर्ड अधिकारी ने पुष्टि की है कि कक्षा दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं हमेशा की तरह मा-, फरवरी मार्च में ही आयोजित होंगी। एक न्यूज़ पोर्टल से बात करते हुए केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के परीक्षा नियंत्रक सनम भारद्वाज ने कहा कि अब बोर्ड की परीक्षा 2021 में देरी से कराने का कोई योजना नहीं है। सीबीएसई द्वारा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा 2021 को ऑफलाइन आयोजित किए, किए जाने की पुष्टि होने के लगभग एक सप्ताह बाद परीक्षा नियंत्रक सोनम भारद्वाज ने जो है बोर्ड परीक्षा की तारीख की पुष्टि की है। यानी कि जो पहले अभी ऑफलाइन आयोजित कराने की पुष्टि होने के बाद में, है ना, इसके बाद में सही समय पर होगी बोर्ड परीक्षा में। देखिए, टाइम्स ऑफ इंडिया से बात करते हुए भारद्वाज ने बताया कि बोर्ड 2021 में ऑफलाइन मोड में बिना किसी परेशानी के परीक्षा करवाने का प्रबंध कर रहा है। सीबीएसई ने कोरोना महामारी के बीच कंपार्टमेंट परीक्षाओं को सफलतापूर्वक किया था, उसी आधार पर ये 2021 की ऑफलाइन परीक्षाओं का मोड करवाने की सोच रहे हैं, यानी लिखित में परीक्षा होगी। और छात्रों को राहत देते हुए उन्होंने कहा कि ऐसी संभावना है कि छात्र को कोरोना के कारण पढ़ाई में जो नुकसान हुआ है उसके लिए उन्हें परीक्षाओं के बीच में, यानी एक paper से दूसरे paper के बीच में अधिक समय दिया जा सकता है। प्रैक्टिकल के लिए खोले जा सकते हैं स्कूल। तो 2019 में डेट शीट तैयार करते समय छात्रों को दो विषयों की परीक्षाओं के बीच पर्याप्त अंतर मिला था। उन्होंने कहा कि अगर कुछ परीक्षाओं को दोबारा निर्धारित किया गया था तो भी यह सुनिश्चित कर लिया गया था कि बाद की परीक्षा आसान थी। और व्यवहारिक परीक्षाओं को लेकर भारद्वाज ने कहा कि राज्य सरकार ही जल्द ही स्कूल को फिर से खोल देंगी और छात्रों को परीक्षा की तैयारी के लिए समय मिलेगा। तो प्रैक्टिकल्स के लिए खुल सकते हैं। आमतौर पर स्कूलों को लगभग 1.5 महीने मिलते हैं, लेकिन इस साल व्यवहारिक परीक्षा आयोजित करने के लिए गोविंद कोविड नाइन्टीन निर्देशकों को ध्यान में रखते हुए सभी औपचारिक परीक्षाओं को पूरा करने के लिए उन्हें दो महीने से अधिक का समय मिल सकता है। सीबीएसई एग्ज़ाम इस बार अलग होंगे। दसवीं और बारहवीं के एडमिट कार्ड कोरोना काल में किया गया बदलाव, तो क्या है ये बदलाव देख लीजिए। सेंट्रल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी ने इस साल बोर्ड परीक्षाओं के लिए नई योजना बनाई है। बोर्ड 2021 में डिजिटल एडमिट कार्ड भेजने की तैयारी में है। कोरोना वायरस को ध्यान में रखते हुए बोर्ड सीबीएसई से संबंध स्कूल को नए एडमिट कार्ड भेजेगा। इसके बाद अगले चरण में स्कूल अथॉरिटी स्टूडेंट को इन स्टूडेंट्स को इन एडमिट कार्ड्स को डाउनलोड करने का एक्सेस देगी। इसके लिए छात्र को स्कूल की वेबसाइट पर जाना होगा और बताए गए स्टेप्स फॉलो करके अपने स्कूल से ये डिजिटल एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा। तो आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। आपके सारे प्रीवियस ईयर के question papers with solutions available हैं, जिसकी लिंक किसी वीडियो में मिल जाएगी, तो उसको देखना ना भूलें। अपनी अच्छी तैयारी करें। Thank you very much.